पाकिस्तान तरीके इंसाब नहीं, पाकिस्तान तरीके इंतकाउं की सियासित करने के कोशिश करने है अगर उनके उपर एतसाब का आहनी शकंजा आया है, उसको नर्मीनी आने चाहिए बिसमिल्लेर, रिमाने रहीम, असलमलेकूम नाजरी, प्रोग्राम निवस पॉइंट के साथ मैं हूँ आँँ आसमा चाहदरी, आज के प्रोग्राम में आपको खुशाम देख कहते हैं और पाकिस्तान के वजीर आजम ये नवीर भी सुनाई देते हमें इस वक्त सामने आ रहे हैं कि आएमेफ के पास शायद उन्हें ना जाना पड़े और आज भी ये खबर सामने आई है कि 23 अक्टूबर को साओधी अरब का एक रोजा दोरा भी किया जाएगा, इसके बाद च अधिजाज भी हैं, लोगों की महंगाई सी चीखें भी निकल गई हैं और जो आई रोज हकूमत यू टर्न लेती है, कभी कहते हैं आएमेफ के पास जाएंगे और कभी कहते हैं कि नहीं जाएंगे, तो इस से एकॉनमी पर क्या असरात हो रहे हैं, आज के प्रोग्राम इस पर भी बात करेंगे, काभीना के जलास में ये भी बताया गया, कि एन फसी एवार्ड में सुबों को 3% कट करके फाटा को देने का एलान भी किया जाएगा, क्या इसमें सुबों की मुशावरत शामल है, या या ये चीज़ अभी सामने नहीं आई, इन्हीं तमाम तर पॉइ पाकिस्तान की दावत, मेमो गेट केस, हुसेन अकानी का मौमला, FIA ने इंटरपोल से राबता कर लिया, इहतसाब कानून, आपोजिशन तर्मीम लाए, हकूमत तावन करेगी, विफाकी वजीर इतलाद, फवाज चौधरी, अबराज ग्रॉप के हवाले से आला सता पर तहक जादी पौश का इन्खला नहीं चाहते, तर्जमान दफ्तरे खारचाब, जी नाजीन इसी पर मजीद बात करेंगे, और कुछ आज जो कंधार में हमला हुए है, वहां के गवनर हलाक हो गए, अमेरिकन फोर्सिस के कुछ एहलकार भी हलाक होए है, वहां के जो खुफी अज पर पाकिस्तान पर क्या ये चीज़ें सरांदास हो सकती है, या नहीं, इस पर भी हम बात करेंगे, ब्रेक के बाद हमें जोइन करेंगे, फरुख हबीब साब, मने हैं पी टी आई से, से, सेनेटर जनले रिटारिड अब्दुलक्यूम साब, पकिस्ताम उसम्डी ग्नून से फैसल करीम कुंडी साब, साबिक डेप्टी स्पीकर कौमी सम्डी पाकिस्ताम पीपल्स पार्टी से, एक मुक्तसा से ब्रेक के बाद, जी नाजीम, ब्रेक के बाद, आपको खुशाम देद कहते हैं, बात होगी, महंगाई के हवाले से, और जो गैस और बिजली की कीमतों मे इजाफे की बातें सुनने में आरे हैं, और गैस की कीमतों में इजाफा तो कर दिया गया है, और क्या इसके बाद, बिजली की जब फीज उनिट कीमत बढ़ाई जा रही है, तो पकस्तान के अवाम कहां जाएंगे, कुछ गैस की कीमतों के बारे में हम आपको बताते हैं, व पहाना 23 रुपे किया गया है, और आम आदमी का बिल 252 से बढ़कर 257 रुपे हो जाएगा, 100 क्यूबिक मीटर गैस इस्तमाल करने वालों का बिल 480 से बढ़कर 551 हो जाएगा, और जो तीसरा स्लैब बनाया गया है, 200 क्यूबिक मीटर गैस इस्तमाल करने वालों के लिए 1851 51 रुपे से बढ़कर 2216 रुपे हो जाएगी और जिन लोगों का बिल 500 क्यूबिक मीटर गैस इस्तमाल करते थे 14,972 आता था अब उनका बिल खुशकबरी के तौर पे 36,000 रुपे हो जागा इस पर बात करेंगे महंगाई का तुफान है और प्राइमिनिस्टर एक बार फिर कह रहे हैं कि वो आई-म-फ के पास ना जाने के बारे में शायद सोच रहे हैं कितनी हकीकत है क्यों आए देन इस तरह की यू टरन होते हैं पहले कुछ बात की जाती है और इसके बाद नई चीज़ें सामने आती है अपने मौजब मेमानों को वोल्कम भी कहेंगे इसलामबाद में हमेसा तश्रीफ लगते हैं जनाफ ऐसल करीम कुंडी साब साब एक डेप्टी स्पीकर नेशनल इसलम्ली रह चुके हैं आपको वोल्कम कहते हैं पाकिसान पीपल्स पार्टी से फरुख अबीब साब में साथ तश्रीफ लगते हैं मैंने हैं पाकिसान तहरी के अंसाफ से आपको वल्कम कहते हैं सेनेटर जनरल रिटाइड अब्दलकयूम साब में साथ मौजूद होंगे पाकिसान मुस्म्ली गनून के सीनर आनमा सरा आपको भी आज के शो में वल्कम कहते हैं कुंडी साब ये जो गैस की किम्ते हैं इसमें तो चले इजाफा हुआ इसको भी हम डिसकस करें वजीर आजम कहरें अब वो पुर उमीद है शायद आईमेफ के पास ना जाना पड़े आप के कहते हैं बिसमेलायरमानरी में देखें देखें वजीरादम साब ने पहले भी स्टेजमेंट्स दी थी कि मैं बिलकुल भी जो है वो नहीं जाओंगा उसके पास आईमेफ के पास उन्हों ने खाँ खुदकुशी कर लूँगा अपुजिशन में थे पुलिटिकल स्टेटमेंट्स होती हैं उसवाद बंदा जजबात में भी होते हैं और जब आप हुकूमत में आते हैं तो पिर आपको अब फरुख साब को पता हो अब यह हुकूमत में बड़े मुश्किल डिसिशिशन भी लेते हैं जैसे अब जजबादी दोर पे मुराद सही साब ने भी एक स्टेटमेंट देगी पने 200 अरब रुपए जो हैं अगर इसे आवाले से अगर देखा जाए तो पिर तो यह पिर स्टेटमेंट्स आ रहे हैं कि वो जो कोई चालिस हरप की कोई मंदिल लॉंडरिंग या करप्शन के पैसे हैं तो अगर वो चीज़ें अगर होती हैं फिर तो आई मैफ के पास जाने की जरूरत ही नहीं है पिर तो आई मैफ को कहें कि आपना काम करें वही हुरा सहीद वाली है आप पैसे मूंपे मार दें जो भी करने कर दें लेकिन अगर यह ऐसी पुलिकल स्टेटमेंट है फिर तो आप आई मैफ के पास भी जाएंगे और कीमत आपकी और बढ़ेंगी डॉलर करेट और बढ़े बढ़ेंगे की वज़े से हुई है तो उससे पहले यह कुछ हम देख रहे हैं आई मैफ के जाने से पहले ऐसा फरुक साब यह जो आपकी हकूमत में कहा जाता था आम आजमी को रिलीफ मिलेगा ने आप पाकिस्तान होगा कोई नई यहां पे चीजे हम देखेंगे यहां तो तो आप लोग कहते हैं जी मुश्किल फैसले करने तो मुश्किल फैसले पाकिस्तान के अवाम के लिए तो ना करें ना कि वो बिचारे भूख के पैसे मर जाएं देखें आसमा बात यह है कि हमामले को नहीं होगा है जैसा कि आपके इलम है कि जो माजी की हकोमत है वो हमारे मलक के अंदर जो खजाने का हशर नशर करके गेंए है और जो तबाही मचाके गेंए ओगां ऑपके सामने हैं कि आप देखें कि सर्कूलर टेट आट चोड़ की चल गए 1200 अड़ा आप ने गएस की कीमतों की बात की Mrs.Pear City और ओरके अंदर जो इनका क्रेडट है कि गएस के उपर जो है जो हो जीरो सर्कूलर डेट था आज 154 अरब का जो है वो गैस का सर्कुलर डेट था अगर गैस की कीमते ना बढ़ा थे जिसमें ये कोशिश की गई जो 95 लाग गैस के यूजर्स है उसमें से 75 लाग लोगों के उपर तस से 15 फीसद इजाफ़ा किया गया है उन लोगों के उपर इजाफ़ा किया है जू एजाफ़ा का पूज बरदाश कर सकते हैं उसी के साथ साथ जो रिलीफ दिया गया आपके इल्म में है कि LPG के कितने यूजर्स हैं गैसके तो सिर्फ 9 मिलियन यूजर्स हैं बड़ी तदाद में लोग LPG के यूजर्स हैं LPG के ओपर जो 30% ड्यूटी थी वो कम करके 10% कर दी गी ताके LPG की कीमतें जो हैं वो सस्ती की जाएं आप देखें कि हमारे मुल्क के अंदर पिछले 60 साल के अंदर आपका जो है वो सिक्स बिलियन डॉलर आपका करजा था आज जो है वो 28 पे चला गया है मुझे बताएं कि जो लोग लेके गए उन्होंने ये करजा लगाया का है अगर देखते हैं तो वो करजा जो है वो लंदन के माहलात के शकल में नजर आता है वो अपनी आयाशियों की शकल में नजर आता है ये क्राइसिज हमें जो है इस हकोमत को पिछली हकोमत ने वरासत के अंदर लिया हूँ मैं अनकी हगोमत के आफटर shark है कि हम काम भी कर रहे हैं इस चीज़ के ओपर आवाम को रिलीफ देंगे अवाम के ओपर कम से कम बोल हिडा जाएगा चले पूछ मुझे के अंदर क्या अंदाजे है लेकिन अंदाजे इतने खौफ़नाक हो गए ना अंदाजे तो प्रैक्टिकल ही हमने देख लिया जो मुलक में इस वक्त महंगाई का तूफान है ये एक बात बड़ी मुझे मज़क है खैसी लगती है हमेशे सुनने को मिलती है पिछली गर्वर्मिंट क्या हमारे लिए छोड़ के गई ख़जाना खाली कर गए तो वो बार बार आपको कह रहे हैं फबाद चौदरी साथ भी आज कह रहे हैं कि मिया नवाज शरीफ ने मुलक के साथ खिलवाड किया कौमी ख़जाना खाली कर गए क्या कहते हैं इस पर आप बहुत मेरबानी मैं अपने पार्टिस्पेंट्स को मेरा सलाम दे देखें आज इसमें कोई शक नहीं है कि एक्चूल इशू एकानुमी का है मैशत का है आज टाप पे आज मिलिटेंसी भी पीछे है बिकाज अल्ला का करम है कि मिलिटेंसी पे कंट्रोल हुआ उसके उपर तो हमारे पुलिटिकल अरीफ जिकर नहीं करेंगे और उस सिचुएशन एनरजी के भी अंधेरों से निकल के कम अज कम आपको लाइट्स मिल रही है और ये खुदा का करम हमारे अंदर इतना जर्फ होना चाहिए कि जहां जिसने जो कांट्रिब्यूट किया है वो बात की जाए ये ठीक बात है कि ये बड़ा चैलेंज है इस हकूमत के लिए एकानमी का देखें जब परवेजबु शर्फ साब ने टेक और किया था तो उस वकत उनके उपर भी एकनामिक्स का दबाओ था और उन्होंने क्या किया कि री प्रोफाइलिंग की डैट्स की और पैरिस कलब के पंदरा ममालक के साथ और चूंके बैनलक्वामी सता की उपर ये 9-11 के बाद जरूरत थी पाकिस्तान की तो मालियातियादारों ने भी और वेस्टन पावर्ज ने भी कॉापरेट किया और उनके डेफर होगे पंदरा साल के लिए करजे और उनको ना प्रिंसिपल अमौंक देना पड़ा ना इंटरेस्ट देना पड़ा अभी आप ये जो बात करते हैं ना 6,000 अरब थे तो फिर पीपल पार्टी में 13,000 होगे तो अभी 28,000 होगे तो अभी मेरे भाई कह रहे हैं फरक साब के भाई महल बन गए इसके अंदर बेरे खाल है लोगों ने रस मलाईयां खाई है या क्या खाया देखे जिन लोगों को एकानुमी की समझे उनको पता है कि अगर अगले दिन खुद इमरान खान साब कह रहे थे कि जब एक रुपया डालर की कीमत जो है वो डी वैल्यू होता है रुपया और बनता है तो नोवे अरब का अवराल आपके डैक्स में जाता है अब अभी इसाब कर लें कि जब पीपल पार्टी ने टेक ओर किया तो 60 बिलियन 60 रुपीज का डालर था तो यह जैसे जैसे डालर भी बढ़ता जा रहा है अब जब यह जाएंगे ना अब जब यह जाएंगे अभी इनके दो मेनों के अंदर यह डैट बहुत उपर हो गए है अब जब आई-म-फ से भी लेंगे तो वो कहा आएगा कुमेटी बनाए ठीक है और वो यह देखे कि पीपल पार्टी के दोर में बड़ा तो किदर लगा और उसमें कितना यह डिवैलिवेशन का अप्या कितने पिछली किस ते दिन दिन बिल्कुल और हमारा भी वो अड़िट की जाए और फिर बात की जाए फैक्स रिर रहकर बात करें अब अब देखें मार्केट संटीमेंट को इरोड ना करें आप अगर कहते हैं हम आई अफ में नहीं जाएंगे फिर आप कहते हैं शायद हम नहीं जाएंगे यह लौड थिंकिंग पॉबलिक से सामने ना करें राइट फ्रम डे वन यू शुड आव नोन के करना क्या है एक ब्राड पालिसी वीएं दें और उसके उपर ब्राड एकनामिक पालिसी दें बिलकुँ और उसके उपर कंफ्यूज ना करें यह मेरा जो पॉइंट है ने लोगों को कंफ्यूज ना करें मुझे एक चोटे से ब्रेक पे जाना है थे हैं और ब्रेक के बाद दोबार आप से मनते हैं जी नाजीम ब्रेक के बाद आपको खुशाम देद कियते हैं बात हो रही है मुल्क की एकनोमी के हमाले से और बड़े बोल्ड डिसीजन्स करने होंगे हकोमत को कन्फ्यूज पॉलिसी नहीं होनी चाहिए तो कुन्दी साथ ये जो बाते हो रही हैं कन्फ्यूज ना हो लोग तो कन्फ्यूज रहें और डॉलर भी कन्फ्यूज हो जाता है जिस देने ऐलान करते हैं कि जी हम आईमेफ के पास जा रहे हैं कि अगर अगर आप देखें कि एक स्टेच्मेंट दे दूसरा मिनिस्र के बाद दूसरी स्टेच्मेंट दे एंफॉलिलिए इनकी जो कम्यूनिकेशन गैप है विदिन धी कैबिन ओर यूज पार्टी वह सबसे बड़ा जो है कन्फ्यूज है और होते रहते हैं, हमारे साथ भी यह हुआ, हम समझेदे कि इधर नहीं होगा, क्योंकि जो इनकी केबिनेट में हैं, जो लोग हैं जो के परिशूट के जरी आते हैं वो पिर वो फ्रंट फूट पर आ जाते हैं और बागी पीशे चले जाते हैं, अभी आप केबिनेट देखे सिर्फ केबिनेट में पार्ण जो लेंगा, सिर्फ केबिनेट चैएंग हो गया, टीम तो तकरीब जो तकरीबरागी आदी टीम तो भी एकिल रही हैं, तो यह पाता था थाभी आइनकी एब देखें है, सौदिए अरेविए जारहें हैं उसके पाद चाइना जारहें देखे आप IMF का लोन लेकि कि आप साओधी हो तो अपना चाइनीज को पेमेंट तो अपना नहीं करेंगे या अमरीका का कनसान है जी बिलकुल आई भी बिलकुल इसको पर लिए तो यह बहुत सी चीज जो हैं अईसे जिस पर आप वो अपनी क्लिरिस मागेंगे जब एक आप जाते ह जान चाहिए, हमेशा हम ने नहीं बताते हैं मैंके वे गलत की अगर्म हों नहीं को बताना चाहिए, कि कितने करजें लिये हैं और हमारी जब हूब थी 2008 में, यह पार्लिमेंट में अब एक भी आयए मैफ के पास कहे थे आयए मैफ के पास गये ते पर इसमले हैं कि करजों कब किसी दूसरे पर मलबा डालें, बोल्ड फैसले करें, लोगों के सामने आप रखें चीजें, क्योंके खुद आप कहरें, डॉलर की कीमत उपर जाती है, तो कर्जा खुद बखुद आपका एक दम से बढ़ जाता है, तो इनके खाते में क्यों डालते हैं, देखें आसमा बात जो हैं है कि अच्छी बात है जिसना पाकिस्तान की अवाम ने हमारे पर इतमाद किया है, और इनकी भी एक्सपक्टेशन हमारे से हैं कि जो ही काम ये नहीं कर सके, जो इनको करने चाहिए थे, वो हम करें और इन्शाललह हम करेंगे, और आपके एल में है, जो लास्ट कैबि और किस मद के अंदर जो है उनका इस्टमाल किया गया ताकि लोगों को हकीकत का पता हो और जब आप हकीकत को मानते हैं फिर ही आगे बढ़ते हैं और जहां तक रही बोल्ट फैसलों की बात तो हम एकॉनमी को ठीक करने के लिए हमने युकिनन जो है वो बोल्ट डिसीएंस लि नहीं उनको दिया है कि जो इनपुट सी उनके ओपर उसके ओपर ड्यूटी काम की गई है ताकि जो बंद इंड्स्ट्री है आपने देखा कि बियानाता है एक इप्टमा बाकी इंड्स्री की कि कि हम बंद इंड्स्री को अब चलाने के काबल हो चुके हैं लोगों को आपके oudar थे मजदूर थे जड़े अपका अग भर क मृता एंडीस्ट्री से लोगों के लिए क्या किया किसान के लिए क्या किया आम पकिसान के लिए क्या कि आप ke जाई कि और हमाने च है जिसके अंदर 25,000 लोग जो हैं मलाजब हैं तो इसको आप ऐसे आम अदाश मेरा हम नहीं ले सकते हैं लेकिन आप दुनिया भर की बात कर रहे हैं और रही बात जो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट में अधाफा होगा आपका जड़े मुबादला बढ़ेगा आपकी एक्सपोर मुझाराण खुद म drifting करेंगे ठी किसी ने है उसके लिए कोई किसी को सिस्तमाल करता था कोई किसी चैणल कोसिते माल करता माँ लाउर नग के लिए वो खत्म होगी और सालाना कल इनंहीं की पार्टी मिफ्तार इसमाल साब मेरे बैट है यह कह रहे थे चे दो डोलर के ओपर खतम कर दिया है पंजाब हकोमत ने कहा है के वो कराए बढ़ा है देखे मुझे मुझे मेरी आसमा बजारी सुनने बात पता के है बात ये है कि आप करजे लेकर मुल्की एकानुमी के ओपर बोज तपढ़ रहा है आपका अगर आपने एकानुमी को ठीक करना है तो हमें कुछ देजिन्स लेने पड़ेंगे जो के सबसेडी आपने का सबसेडी क्या आमादमी को जा रही थी आप खुराए टाराय की मद का इस्यू नहीं था जो इतना बड़ा आपने इंफरस्ट्रक्शर लगाया लाहॉर मेटरो का उस इंफरस्ट्रक्शर को चलाने के ओपर वो आप 40 रुपे, 40 रुपे एक आम आदमी से ले रही थी, पिन्यमलेन की हकुमत, जो आम ट्रांसपोर्ट चलती थी, उससे कही गुना कीमत काुमत थी, चले आपने कैपी में भी तो रैपिड बस शुरू किया, वो आज तक कंप्लीट नी हो और बड़े-बड़े दावे होते थ तो पिर जैसे वो कहरें ने हमारी इंडस्ट्री आगे जाएगी तो लोगों को रोजगार मिले गए, ये तो लॉंग टर्म पॉलिसीज हैं, इमिजेट लोगों किया आपको नज़र आ रहा है, अभी ऐसे फैसले हकुमत ने की हैं, जिसे इमिजेटली आपको लोगों को इसलाथ हो जाएं या इसका आउटकम सामने आ जाएं, इस अब तक ये बात बिल्कुल ठीक है, लेकन दी पॉइंट इस कि जहाँ कन्फियन होता है, वहाँ ये है कि इनकी स्ट्रेस इस पे है, कि पिछली हकुमत में ये कर दिया, उससे पहले ये कर दिया, और ये अपनी पा आप फार्मर्स को देते हैं, क्यू बेलों पे, इंडिया की उपर आप अगरी कल्चर में आप देख लिए, तो अगर अगर यहां मसलन ये आप रावल पिंडी इसलामाबाद की बास सर्विस चली है, तो वो लोग जो सड़कों पे उपर अपनी कारों में, मॉर्ट साइकलो के उपर रक्षों में खिजल होते थे, अभी वो बीस रुपए दे के दर आते हैं, तो ये सबसेडी तो है, आपको ये लोगों की मदद के लिए, ये सब्जेक्ट्स हैं, और आपने भी इसी को देख के शुरू किया, और और ज्यादा मेंगा पिशावर के अंदर, यानि व और लोगों को एक हुसला मिले के ये, ये चैलेंजिस हैं, इनको हल करने के लिए अमारी ये पालिसी है, उसके लिए ये टाइम फ्रेम है, या फिर छोड़ दे हकूमत, कहें के जी सौरी, ये इतना खराब हुआ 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 है, अमें नहीं पता था इतना खराब है, हर हकूमत, ये जब जाएंगे, मैं आपको आज लिख के देता हूँ, कि अगली हकूमत जो है, जिस तरीके से ये चल रहे हैं, वो तो बिलकुल ही मुसीबत के अंदर गरिफ्तार होगी, जहां तक मुस्लिम भी गनून की हकूमत का तलक है, आप ये देखें कि बैनल अक्वा हो सकती अगले 10-15 सालों के अंदर, आप देखें कि रेविन्यू कलेक्शन जब हमने शुरू किया तो 1900 अरब थी, जब हमने छोड़ा तो 4900 अरब रुपे थी, इसी तरह GDP 2.8 से 5.8 पे गी, इंफलेशन 12% से कम होके 4% की उपर आई, ये एक्सपोर्ट की बात करते हैं, वो बैनल अक्वामी रीजन्स भी थे और उसका अनलेसिस करना चाहिए, वो एक्सपोर्ट के रिस्पांसिबल मिनिस्ट्रियां मौझूद हैं, डिपार्टमेट्स मौझूद हैं, इंडिस्ट्री मौझूद हैं, उन्से पूछे जाएं कि यह ऐसे क्यों हुआ था, ये जो सारी बात करेंगे, कुछ एन्से बाट का भी जिकर होगा, कहा जा रहा है कि सूबों को 3% अपना हिस्सा फाटा को देना होगा, इसमें क्या इसके हवाले से मजीद चीज़े सामने आ सकती हैं, इसमें मजीद बात करेंगे, एक मुक्तस्त से ब्रेक के बादूद हैं, जी नाजीम करेंगे, कि एन्से फैसला किया है कि एन्से एवार्ड में से 3% सूबों को अपना हिस्सा फाटा को देना होगा, कुंडी साब आप बेतर समझा सकते हैं, बता सकते हैं, फाटा को 3%, अगर 3 चारों सूबे देते हैं, तो 12% जाएगा फाटा को ही, बार्रा पसंट जाएगा, क कि एपी में तो 9% जाएगा, कि एडिपी जो है, अब यह फैसला करते हैं, कि फाटा की अपनी एडिपी है, केपी की अपनी है, तो वो मर्ग जोंगे, फिर यह 9% बागी 3 सूबे देंगे, फैलल हुआ तो फैसला किया है, लेकिन आया उन्होंने सूबों को ब इतमाद में ल को बने मोंगे तो जाएना चाहिए था या इसी सही की मिटिंग बोलानी चाहिए थी या चारो सूबों को जो है, वो चीफ मुनिशर सक को बनाना चाहिए था, जो इस बात करनी थी जी हम फाटा को यह करेंगी, तो वो नहीं दीए और अब डिए और आप के आडिये था कि ब ये मुश्किल टास्क हो सकता है आपने मश्वरा किया क्यूंकि ये तो कैबिनेट का डिस्यारी आज सामने आए तो सूबों से कोई मिशावरत हो ये सलसले में एक ये जhesionan अगर आज ये बात सामने आए है क्यूंकि मैं कैबिनेट की मीटिंग में नहीं था मैंने भी प्रेस कांफरंस के दोरान मैंने भी यह चीज़ देखी है लेकिन जो इसका बैक ग्राउंड है वो आपके भी इलमे है कि फाटा को भी मेंस्ट्रीम में लेकर आना है और ऐसे हमारे सूबे ऐसे हमारे अलाके जिनके अंदर तरक्की नहीं हुई उनको भी पाकिस्तान के साथ मेंस्ट्रीम में लेकर आएं ताके ये भी साथ हमारे तरक्की कहें जिस तरह नहीं हवाला बलोचिस्तान का दिया तो मैं समझता हूँ कि हमारे जितने तमाम सूबें हैं उनके दिल बहुत बड़े हैं और हम पाकिस्तान की तामीर के लिए क्योई ऐसा एरिया जो के पीछे रह गया जिसके अंदर तरक्की नहीं हो सकी उसके लिए मैं नहीं समझता है किसी को कोई इतरास उसके अंदर होगा अगर किसी की रेजर्वेशन या ताफुजा उसके बावजूद मीं होगी तो उसको टेबल पे बैठके जो है बसाटाव कर लेंगे तो जैन सब यह जो बात हो रही है अभी प्राइमिनिस्टर साब इन्हों ने पहले भी कहा कि अब वो चाइना भी जाएंगे साओधी अरब का भी दोरा करेंगे आपको लग रहे है चाइना कुछ रिलीव दे सकता है यह उसी मद में कहा गया है कि जी हम आएमिनिस्टर के पास हो सकता है कि ना जाना पड़े जादे के पहले यह जो एन्फसी वाली बात है मैं यह समझता हूँ कि शायद जब यह मरजर पे एगरी हुई थी ना सारी पार्टियां तो उस वक्त भी यह बात इन प्रिंसिपल डिसाइड हुई थी कि हमें मदद करनी पड़ेगी बिकाज ट्राइबल बेल्ट जो है उसके उपर हम अगर ध्यान नहीं देंगे तो फिर हम पीछे स्ट्रोन एज की तरफ जाएंगे तो आई थिंग एक अच्छा स्टेप है लेकर इसमें एन फ्री जब कोई बात होगी रिलेटेड तो वो चार सूबों की मरजी से होगी तो आई शूर कि इसमें होगा और इसमें हर पार्टी को हर हकूमत को मदद करनी चाहिए एक तो बात है दूसरी बात है देखे हमारे दुनिया के अंदर जो जो क्लोजेस्ट फ्रेंड हैं जो मोस्ट ट्रस्टेड हैं उनमें वेरी फ्यू कंट्रीज हैं और उनमें टाप पे हैं सौधी अरिबिया भी चाइना भी तरकी भी हमसे वो उस तरह की हमारे साथ उनकी सिंप्तिज हैं तो आई तिंक दिस इस अगूड थिंग कि इमरान खान साथ पहले सौधी अरिबिया में गए पहले ट्रिप की उपर और अभी दुबारा भी वहां जाएंगे और चाइना भी जाएंगे हमें एक तो मुस्लिम यूनिटी की बात करनी चाहिए चूँके थ्रेट्स आ रही हैं इवन फ्रॉदिया को भी पाकिस्तान को भी और दूसरा चाइना के साथ भी बहुत सी चीजें जो ये स्टेटमेंटें दे के कन्फियून पर ये पहले हैं पिर इवन इमरान खान साथ ने बलुचिस्तान में जाके कहा कि हम रिव्यू करेंग होता है तो ये अच्छी बात है कि बैट के और उनकी उपर कन्विंस हो यही कंट्रीज हैं जो आपको बेल आउट कर सकते हैं और अगर ये MIMF से जान चूटती है तो I think that is very good लगता नहीं है जोर्स ओपर रखने चाहिए चलें दर्वाजे आप कहरें ओपन सब के लिए रख इसको कुछ करें कुछ कंट्रीज आपकी मदद कर सकते हैं लेकर एकानूमी को बेटर करने के लिए साथ आपको बैनल अक्वामी डिप्लोमेसी को भी जोर लगाना है चूँके आप डिप्लोमेटिकली स्ट्रेंग होंगे तो आपकी एकानूमी में भी फारंग पावर्स तफैली आदारे हैं चूँके 17% IMF की फाइनांसिंग अबरीका करता है तो उस दिन फाइनांस मिनिस्टर ने सदोमर साब ने कहा दिया के जी उसके उनकी बात ही कोई निया अमेरिका की आपकी यह बी डिप्लोमेटिकली बात है अमेरिकन्स इंटरस्ट क्या होगे तो यह तो चले एकानूमी की बात है तो पचास लाग घर बनाने की खुशखबरी भी सुनाई थी आपको लग रहा बना सके आई जो शिवाज शरीफ साब आशेयना हाउसिंग वो बन नहीं सका उसके लिए वो अंदर है जेल के अंदर ब तरीके से इसके उपर काम कर रही हुए कि देखें आज हुकुमत है कल नहीं होगी कल जो बियरोक्रेट से मियासाब के साथ थे और जो काम कर रहे थे तो आज वो अगर आशेयना में ये पता नहीं कि क्या आप तो आगर पता चल कि पता चलेगी उसमें कोई रबन हुआ यह तो उस पर खाम खाद देखेंगे कि क्या जो है वो उस पर कर से दें दूसरी चीज़ यह है कि लोगों की यह ख्याल था कि यह जब घर बनेंगे तो शैद गरीब लोगों को कुई बड़े असान कम रेट पे मिलेंगे या कुछ अमत मदद करेगी क्योंकि ऐसी सुलाया जान तो एक चीज़ अगर आपने घर के रहे तो आप तो फिर बैंक से भी करदा लेकि ले सकते हैं तो अगर वो चीज़े मैंने लेनी है तो अब इसमें बड़ी कंविए ने पहले तो यह था कि लोग यह खुश थे कि शायद इमरान खान आएंगे और पचास लाक लोगों घर ले तो यह शायद बेवकूफ बनाया गया लोगों अगर बात यह था है कि हर चीज़ को हमें ट्रेस्ट नी करना चाहिए बलकि बात यह है कि यह पहली हकूमत आई है जो लोगों को लोईर इंकम के लोगों को लो कास्ट गार बना कर दे रही है मुझे आप बताएं बड़ तो यह करें ने दो से चार परसेंट मोगेज डेट है तो यह 14 से 14 तेखें यह जा रहे हैं अभी टेक्निकालिटी की उपर मैं बात करूंगा ओन सर्फेस जो सामने चीज है जिसकी ब्रीफिंग हमने भी ली है और जो हकूमत का इरादा है करने का लैंड हम परवाइड कर रहे ह ठीक है और बीच में जो है मौर्गेज देंगे बैंक्स हमारे आसान लोगों को करदा नहीं मिलता बैंक्स से ठीक है अगर आप देख लें तो यहां पर मौर्गेज का कंसेप्ट ही नहीं है एक हाउस बिल्डिंग फैनैस जो है वो गर्णन का एक अदारा है वो कितने लोग साल के अंदर उसने अदा करनी होगी और बहुत कम किस्थ होगी जिससे आम सैलरी कलार्स बंदा भी और जिसमें वो लोग भी जिसमें मुक्तलिफ कंसेप्ट्स है इसमें अखुवत का जो कंसेप्ट है आपका कर्द हसना का वो भी इसके अंदर शामिल हैं उन गोगों के लिए जिन लोगों के पास कोई रोजगार का मौाके नहीं है उन लोगों के लिए भी छट देने का जो है वह सिलसला इसके अंदर त्यार किया जा रहा है तो इसके ओपर आप कोई अलग से भी शो करना चाहें लेकिन अभी जो बाते सामें आने हैं कॉम को इतमाद मिले या ब्रीफिंग हो जाए या पार्लिमेंट में बदा दें कि अभी तो कन्फूजन है कि सरकारी मुलाजम ले सहेगा और जिसके पास जिसकी तंदखान नहीं है सरकारी मुलाजम नहीं है उसको बैंक कैसे लोन देगा दो तीन आप्शन के ओपर इस पे काम हो रहा है दो तीन आप्शन के ओपर सेलरिट कलास के लिए भी और वो आदमी जिसका कोई रोजगार का सिलसला नहीं है तो आप से बात हो रही है जो अखुवत का हमारा करज हसना का सिलसला है उसके ओपर काम हो रहा है सरकारी मुलाजमी को आप देखें तो हाॉजिंग मनिस्ट्री है या बाकी मनिस्ट्री है वो अपने लोगों को सस्ते घर बना के दे भी रहे होते हैं यह वरकर वेफड बोर्ड को ऒाए देखें वो फ्लेड्स बना रहे होते हैं घर बना रहे होते हैं तो अच्छी बात है अगर गरीब लोगों क्योंके अब कंफिवए इन्दी कि 50 लाग इंगे लोगों का यह ताल था चाहिए चाहिए शक्स से यही सुना काबल में हम अगवानिस्तान की बात करते हैं कंधार में गवनर हाउस पर हमला होता है तो ये जो अगवानिस्तान के हालात हैं खते में और आज भी तर्जमान दफ्तरे खारजा ये कह रहे हैं कि वहाँ इतहादी फोजों का इन्खला पाकिसान अभी नहीं चाहता कि ये जो गलोबलाइजड अन्वाइरमेंट्स के अंदर ये जो रीजिनल इशूजज़ हैं या कंट्री की इशूज़ हैं ये कंपार्टमेंटलाइज नहीं किये जा सकते हैं यू आर यू केनाट थिंक ये डिटैश्ट अपने आपको नहीं दुनिया में क्या हो रहा है तुक्ते में क्या हो रहा है बैनल अक्वामी सता की उपर आसमा ये कबड़ी पड़ी हुई है कि अमरीका कहता है कि अभी वार अन टेरर इस अलमोस्ट ओवर अभी इट्सक्वेशन आफ यूनि पॉलर वर्ड के अपने स्टेटस को हमने बचाना है और अभी ये स्टेटिजिक डामीनेंस की जंग हो रही है और देर्फ़ोर वो कहते हैं कि हम कोल्ड वार हमारी स्टार्ट है रश्या के साथ और ट्रेड वार हमारी चाइना के साथ है और सारी चीज़े उससे गाइड हो रही है देखें वही अमेरिका था और 9-11 के बाद उन्होंने अमारे कर्जे री प्रोफाइल करने में मदद की और हमें फ्री एंड मिला वही अमेरिका है जो आज I.M.F. को कह रहा है बिल्कुल होल्ड आन इनको नहीं देने चुकर ये एक चाइना को पेमिन्ट में ना दे ले है तो इसलिए मैंने इस कांटेक्स में ये कहा था कि बैनल अक्वामी स्था की उपर हमें अपने जो तालुकात हैं उनको भी डिपेर करना है और अंदरूनी स्था की उपर कोहेरंस हमारी पालिसी मौवा हमारी यो तारीक इनसाफ की गवर्मेंट है इनका मसला सिर्फ लीडर्शिप का ये है होना ये चाहिए कि पहले आप होमवर्क करते हैं फिर आप एक प्राजेक्ट अनॉंस करते हैं इन्होंने पहले प्राजेक्ट अनॉंस की हैं और अभी ये होमवर्क का सोच रहे हैं कि ये कैसे होगा देखें अभी जो सेंसिस हुआ है दोजार अठारा का उसमें यह मुझे को बता रहा था कि पूरे पाकिस्तान में जो पक्के घार है वो 5 मिलियन है जो पिछले 17 सालों में बने हैं तो अभी आप अभी इन आपने जब यह एनॉंस किया कि हम पाइच सालों में फिप्टी ये तो इसका फिनांशियल कैसी वरक उप्टी ये ये पिखा जा रहे हैं कि पंदरा साल तक ही पेमिंट्स दी जा सकती है तो पंदरा साल तो आपकी अगली हकोमत आएगी आपकी तरह ये मनसुबे फट्न कर देए असमा बात ये है तो मेरे कुछ जवाब देखे कुछ चीज़ें होती हैं अवामी इंट्रस्ट के लिए वज़रा बात करें अगर कम्पीच हो जाए जैन सब की बात कम्पीच हो जाए एक करोड़ के लिए फरक साब मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम ये कहते हैं कि एंटी करॉप्शन की ड्राइव नाट गुड़ एनफ टो टेक यू आउट आफ एकनामिक ट्रॉबल तो आप देखे के एक पेशेंट है जिसको टूबर क्लोसेज है आप कहते हैं कि एर कट कराते हैं इसकी शेव हो जाए इसके जू पालिश करो इसके नाखन उतारो यू एफ टू ट्रीट इम फरस्ट अव लेकर उसको पेशेंट को ट्रीट करें बहुत अच्छी बात है जो माजी की हकोमते नहीं कर सकी सबकी एकस्पेक्टेशन्स हमसे और हम करके भी तिखाएंगे सिर्फ आपको यह बताना चाहता हूँ कि एक करोड़ घरों की डिमांड है डेली पाकिस्तान की अबादी में 15,000 लोगों का अजाफा हो रहा है और मंदली 1.5 0,50 लोगों का और आप अंधादा करें कितनी बड़ी तदाद में डिमांड आरी है उनको किसीने केटर तो करना बना लोग फुटपाथों के ओपर सोते हैं, पार्कों के ओपर सोते हैं, उनके पास रहने को छत मुझूद नहीं है, जौंपडियों के ओपर रहते हैं, तो ख़दारा अगर कोई लीडर विजन लेकर आया है, लोगों को घर देने वे लिए तो उसमें हम रोडे नट काएं, बलके होसला बंदाएं कि भी आप काम करें, हम आपके साथ करें, जो काम हम नहीं कर सकें, वो हम करके दिखाएंगे. चले हैं जी, अची बात है, आप खुंडी साब आपर का साथ दे दें. अब ने तो पहले दिन ही कहा है, अगर अच्छे काम हुकूमत करेगी, अच्छी का इनकी पार्टी में शामिल हो चुके हैं, उंके तसाथ नाओब हो, और अपुजिशन के साथ हो. आप ये पिच्छर ने दें कि सिर्फ एपुजिशन की तसाब है, हकुमत के तसाथ नहीं हो था. एक्रॉस जी बार्ट सब करें, भी सपोर्ट. हम भी एक्रॉस जी बार्ट ए तो अदारा है, उस अदारे ने काम करना है, हम उस अदारे को इसके अदारे को इसके। कानू ने अपना रास्ता इक्तियार करना है. अब चैर्मन अगर मुनिस्टर पे कॉल अंग करेगा, तो क्या मेसेज दे रहे हैं? क्योंकि दो दिन पहले आपके लोग खुश्षबरी सुनाते हैं कि अगला बंदा जेल में वेसा ही होता है मिटिंग जो है रात के अधेरे में तो नहीं हुई दिनको हुई है तो यहाँपर ऑपन मिटिंग हुई और उसका मकसद यह था कि जो भी आगे प्रॉजेक्ट्स होंगे मिनिस्ट्री से मुतलिक वहाँ पर जब ठेके देते वक्त नैप का नमाइंदा जो एक रिप्रेजेंटेटिव नैप का कानून के मताबिक उसमें मौजूद होना जरूरी है चले आप पासर अदाज़ नहीं बहुत मिट चाहिए जरूरी है इसका जसाथ जो बात होती है पाकसान के आवाम को रिलीफ मिलेगा इतिसाब होगा एक्षाब होगा अर्थ बूर्ड होना चाही यह उपोजिशन का मुतालबा तभी वो कहरे हम हम हुकूमत को सपोर्ट कर सक देखते हैं आने वाले वक्त में हालात मजीद किस चानब जाते हैं इसके साथ ही आपसे जाज़ चाबें ट्विटर पर आसमें इस शौदरी पर फॉलो कर सकते हैं फीड़बैक का इंतजार रहेगा इजास दीजेगा अलाहाफिस